नमस्कार, Aarti ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं पालक आलू मटर हरी खिचड़ी। सर्दियों के मौसम में जो खिचड़ी बनाते हैं हम, तो यह है हरी मिर्च और यह है लहसुन की कलियाँ और यह है अदरक के टुकड़े और ये टमाटर, ये हरी मटर और आलू हमने काट के लिया है और ये उड़द दाल और चावल और ये है, ये धनिया है और लहसुन हमने डाल दिया है मिक्सर जार में। हरी मिर्च और अदरक के टुकड़े भी डाल दिए। अब हमने धनिया की पत्ती थोड़ा सा चॉप कर लिया था बड़े बड़े टुकड़े में, वो डाल दिया। और अब हम इसमें डालेंगे पानी और अब इस मिक्सर जार में से हम बारीक कर लेंगे। ये हमारा मसाला तैयार हो चुका है पीस के। और अब हम अपनी खिचड़ी में तड़का लगा लेते हैं। हमने चढ़ा दिया है कुकर गैस ऑन करके। इसमें डाल दिया है सरसों तेल और उसमें तेल हमारा गर्म हो चुका है। हमने डाल दिया है जीरा। और अब उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। प्याज हमारा पक जाएगा, उसके बाद ही हम इसमें आगे की सब्जियां डालेंगे। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, हमें कमेंट करें। और उसमें कड़ी पत्ता डाल देंगे। यह ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो आप डालें, ना पसंद हो तो ना डालें। और अब इसमें हम डालेंगे कटे हुए टमाटर। टमाटर हमने तीन से चार ले लिए थे। और अब इसमें डालेंगे हम आलू जो कि हमने काट के रखे थे और हरी मटर। ये थोड़ी देर भुन जाएगा। इसके बाद इसमें हम डालेंगे पालक और सोआ जो कि हमने काट के धो के रखा था। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद ऊपर से ढक्कन लगा देंगे। हमें ढक्कन को बंद नहीं करना है, बस ऊपर से रखेंगे। और आप देख सकते हैं पालक हमारी गल चुकी है। और अब इसमें डालेंगे हम जो उड़द दाल और चावल धोकर रखा था वो इसमें डालेंगे और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये खिचड़ी सर्दियों के मौसम में ही बन सकती है क्योंकि इतनी सारी सामग्री तो हर मौसम में मिलती नहीं। अब इसमें जाएगा हल्दी पाउडर, वैसे तो ये Hare masale ki Khichdi है, हल्दी पाउडर इसमें कितना भी डाल दें इसका कलर नहीं दिखेगा, लेकिन हल्दी पाउडर डालना ज़रूरी है स्वाद के लिए। हल्दी पाउडर हमने मिक्स कर लिया। अब हम इसमें डालेंगे Hare masale जो कि हमने पीस कर रखे थे मिक्सर जार में। मसालों को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हमने जार को धो के, जो उसमें मसाले लगे थे इसलिए हमने जार को भी धो लिया है, धो के इसमें डाल दिया पानी। और हमें कितनी गाढ़ी या पतली खिचड़ी बनानी है उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल के मिला लें। Hare masale वाली खिचड़ी। अब इसमें डालेंगे हम नमक, जो कि स्वाद अनुसार। नमक डालने के बाद हम अपना कुकर बंद कर देंगे ढक्कन लगा के। दो से तीन सीटी आने तक हम इसे छोड़ देंगे गैस पे। एक बार आप ये खिचड़ी बना के ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही स्वादिष्ट होती है। और आप देख सकते हैं हमारी खिचड़ी बन के तैयार है। और घी के साथ इसे सर्व करें। और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।